अब कमेंट और A.K.S.G. और आज फिर हम अपने RPSC-Library की त्वीर के त्यारी करेंगे और RPSC-Library Grade-to की त्यारी करेंगे और RPSC-Library Grade-to में और हम गया देख रहे हैं आपका theory section, यानि कि PYQ आपको करा दिया गया है, और PYQ आपको कहा मिलेगा, टेलेग्राम गुरूप पर आपका PYQ करा गया, तो वहाँ पर आपको टेलेग्राम गुरूप से PYQ निकाल लेना है, और आपको क्या करना है, हमें क्या करना है, PYQ भी उसे practice करिए, जिस से आपके कहा है, जिसका 100 question दियाएंगे, 100 के 100 आपको, आपको कोई नींद में पूचे तो आपको आपको याद होने चाहिए, कि उसका answer क्या है, बीना option दे के, यानि कि क्या ऐपको क्या है, उसका answer याद होना चाहिए, और आपको paper का मिलें टैलिग्राम गूरुप पर मिलेगा और playlist भी यानिकि आरपेस लाइवरेग्रेटों की playlist है उसमें भी आपको solve कराया घया है तो चलिए आज का topic देखते आज का topic क्या है यानि कि cataloging यानि कि आज का टॉपिक क्या है cataloging और जो भी क्या है student नहीं है वो क्या करें टेलिग्राम गुरूप को join कर लें YouTube चैनल को subscribe कर लें वीडियो को like करें share करें और जाज ज्यादा और जो PDF है और जो सारे PDF आपको मिलेंगे यानि कि आपको PYQ या फिर आपके mock test के जो PDF जाएंगे जिससे क्या हो एक बैता तैयारी हो जाए तो चलिए आज का topic देखते हैं आज का topic हम क्या करते हैं से पहले आता है यानि cataloging ठीक है आज हम जाने के cataloging फिर सके बार need and purposes को कल आपको बताऊंगा मैं विल्कुँ सही तरह से क्योंकि need and purposes है थो छोटा topic पर कहीं नहीं कैटलोग की बात आती है यानि catalog क्या है चलिए नीड और उसको कली देखेंगे क्योंकि इसमें पहली बात है catalog आपको जानने की catalog है क्या यानि कि catalog की बात आती क्यूं है या फिर एक तरह से catalog हम जो लेके चलते हैं कि catalog catalog जो बिल्ट नहीं पर आपको दो सेमिस्टर होते हैं यानि कि फर्स्ट सेमिस्टर में हमें क्या सकाया जाता है इस डीडी सी में जब RPSC का पेपर कराया था यानि RPSC Grade 2 का पेपर कराया मैंने RPSC का नम Grade 3 का पेपर कराया आर पेपर कराया तो आपको से एक question पूचा गया था कि यहाँ केटलोग का आड का साइज क्या होता है लेकि छोटे लिए पहले लेकि चलते हैं और हिए कई किुछ यह चलते हैं सबस्क्राइं ने गया का आपको देखने कि लिए मिलेगा या फिर काड़ होता किस तरह का का एक है इसमें क्या है दो लाइन यहां कि रहती है और यहां पर एक लगते हैं उसमें लगाते हैं उसमें लगाते हैं और उससे क्यों या नीचे होता है क्योंकि उपर से हम इसके टाइटल और यह सब चीजें देख सकें ठीक है या आपको पता होगा अब catalog card में यानि की पहल यह क्या है पहला पहली line जिसे कहते है फिर यह दूसरी line कहते है और यह होती है आपकी main line आपसे कोई पुछे यह क्या है main line है ठीक है इसे क्या कहते है यानि की पहला first indention second second indention ठीक है यह आपकी हो जाएगी catalog card के बारे में ठीक है अब लिखा कैसे जाता है यानि आप से कोई पूछन लगे कि लिखा कैसे जाता है भाई आपको पताऊगा title लिखा जाता है ठीक है यानि कि बोक के बारे में लिखा जाएगा उसके सारी चीजे लिखी जाएंगी कवर होंगी तो कहीं नहीं आपको यह पता हो केटलोग में सारी चीजे हम क्या करते हैं कवर करते हैं क्या करते हैं जैसे मान लीजिए आपका कोई क्लास यानि electronics आपको क्या है there is a लिखने जाएक आपको लिखे जाए onē कईक circa उसार नंबर इस डब्य एम लिखते जाए तो यहाँ मान के चलिए C4 11 L 22 हो गया ठीक है यह आपका हो गया कोल नमबर अब लिखा यानि इसके बाद क्या लिखा जाएगा अब आप से कोई भी किताब मान लेजिए जैसे मान के चलिए किसी का नाम है जैसे मेरा नाम है जैसे मेरा नाम क्या है आशीश कुमार सिंग है ठीक है तो हम लिखते कैसे है सिंग आशीश कुमार ऐसे तो लिखें है भाई अगर मैं एके सिंग लिखता हूँ एके सिंग ठीक है तो कैसे लिखे जाएंगे सिंग एके यह इदे लिखा जाता है और वो कहा लिखा जाएगा यहां पर लिखा जाएगा सिंग एके यह लिखा गया अब यहां से सुरू हो गया आपके कहानी क्या है चल एक और बना लेता हूँ है है टेक है के यह तो आपने वैसे जाता सबने सीखा हूँ के तू यह पर क्या था हमारा सी 44 दूसरा लेई लिखताए नबर 52 नमबर होगे है कम यह मार पास 22 ठीक है अब यहां लिख लेते है और four one one यहां पर लिख दिया मैंने सिंग एक ठीक है टाइटल लिख देते हैं चलो राजिस्तान लाइब्रेरियन कर देते हैं अभी कहना इससे मैच बीना मैच करें बता रहा हूं आपको जाने की राजिस्तान लाइब्रेरी या लाइब्रेरियन एक्जाम दोजाद चोबिस ठीक है यह हो गई आपकी अब आपको क्या लिखना है अमें क्या लिखना है यहां पर इसके बाद क्या जाएगा क्या आएगा यानिक इसके बाद आपका सेकंड नेम आता है यहां पर क्या आता है सेकंड नेम सेकंड नेम किसका जो ओथर बोथर यानिक जैसे यह तो में नेम हो गया यह क्या होता है में नेम जो पहला नाम होता है में नेम होता है सेकंड नेम हो गया फिर इसके बाद क्या है इसके बाद आपका क्या है चीजे हैं वो यहाँ पर आनी शुरू हो जाएंगी तो इस तरह से हम क्या के लोग का काड़ बनाते हैं ठीक है तो केटलोग का कड़ आपको मेंली स्वाज में आ गया है वैसे विए कोशन कभी पूछे नहीं जाएगा ठीक है पूछा क्या जाता है आपसे तो मैंने आपको ब सब्सक्राइब होता अलफवेटिकली च्लासिफायड है और अलफ़ा क्लासिफायड यह तीन टाइप होते हैं उसके यह तरह से काटलोग के टीन टाइप माल ली ठीक है यहां तक आपको समझ में आगया चीजें समझ में आगी अब आती है बात कि करण की जरुत हमें क्यों क्या है catalog क्या है आपका किसी भी यानि कि किसी भी लाइब्रेरी में catalog card किसी भी लाइब्रेरी में catalog card एक book का id card होता है जिस से उस book की सारी पहचान का पता चलता है क्या होता है जैसे आपका क्या है आधार card है ठीक है आपका क्या है pen card है तो आधार card और pen card क्या show करते हैं यानि कि एक universal है ठीक है एक library में एक किताब का एक ही card होगा ठीक है तो वह क्या कर रहा है और आपको identification की काम कर रहा है बैक ही यह यह आव्यक्ति है यह इसका pen कराते हैं इसी तरह क्या होती है हमारे library में भी catalog क्या करता है catalog card आपका क्या करता है एक identification card होता है ठीक अब आपके ACC नंबर और call नंबर क्या है वो उसके नंबर है जैसे क्या है आदान नंबर होता है उनिक नंबर होता है catalog और इसे पहimento in तो healthy होता है हर लाइबरी में कॉरिन नंबर और एक सिमन नंबर क्या होता है एक unique है जो कहा है लाइबरी में catalog की यानि बुक की पहचान कराता है तो यह कहीं न कहीं चीज़े हमें पढ़ नी है और इसके बाद हमाई need and purposes पढ़ेंगे जो कि हम कर पढ़ेंगे कल ठीक है बच्चो तो आपको यानि कि catalog card का बता लिए आपको प्रेक्टिकल यानि प्रेक्टिकल की में आपको आदू के लो कार्ण में देखो बनाना देखो मैं भी यानि रह चुक हो प्रोफेशन में तो यानि कि मेरे को सीधी बाती है यह catalog card easy लगता और आपके नंबर ccpc के number से निकालने से क्यूंकि उसमें साही चीज़े वालम होती है तो catalog card easy है ठीक है अब उसमें आता है catalog card volume 1 volume 2 वाला वालम भी मैं बता दूँगा आपको catalog card main भी बता दूँगा volume 1 और volume 2 में कुछ नहीं होता है सिर्फ volume 1 और volume 2 लिखा जाता है उसी के पीछे लगते हैं ठीक है चली आशे करता हूँ आपको वीडियो पस नवी वीडियो पस नवी तो लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को जाशे शेर करें तेंक्यू